व्हाट्सअप गाइस, क्या हालचाल। तो आज हम आपसे बात करने वाले यहाँ पे झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से यहाँ पे वैकेंसीज निकली हुई है आपकी Forest Ranger की और इसके साथ साथ असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर की कुछ पद निकले हुए हैं जिसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। बेसिकली आपको बता दूं, अगर आपने बीएससी एग्रीकल्चर या आपने यहाँ पे बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या बीएससी फॉरेस्ट्री किया हुआ है तो आप यहाँ पे एलिजिबल है और बहुत सही जगह आपने वीडियो में क्लिक किया हुआ, बिल्कुल भी फेक इंफॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि बहुत सारी पशु आपका फॉरेस्ट्री के नाम पर, वन विभाग के नाम पर बहुत सारी आपको फेक वीडियोस मिल जाएंगी, बट ये बिल्कुल भी फेक नहीं है, ठीक है। आप ऑफिशियल साइट्स पर जाके नोटिस को डाउनलोड कर सकते हो झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की साइट से। बहुत ही डिटेल में हम बात करेंगे। चैनल पर अगर नया हो तो सब्सक्राइब करना। बेसिकली आपको बता दूं, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की साइट से Forest Ranger जो कि अच्छा खासा पोस्ट होता है, बेसिकली बता दूं आपको Forest Ranger और असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर यानी सहायक वन संरक्षण, दोनों में अगर कंपैरिजन किया जाए तो हाईएस्ट पद होता है किसका, आपका सहायक वन संरक्षक यानी असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर, उसके नीचे माना जाता है आपका Forest Ranger. तो ऑब्वियसली सी बात है कट ऑफ आपका यहाँ पे हाई रहने वाला है किसका, असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर का, then आपका Forest Ranger का। बेसिकली आपको बता दूं कितने पोस्ट निकले हुए हैं, तो आप देख सकते हो टोटली कितनी रिक्रूटमेंट निकली है, जिसमें मेंशन कर दिया इन्होंने लगभग 170 पोस्ट निकली हैं आपकी Forest Ranger की, जिसमें अदर स्टेट स्टूडेंट्स भी आपके एलिजिबल है। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, एमपी, राज, राजस्थान, गुजरात, किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, आप यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हो। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट आपको तो ऑलरेडी पता होगा, आप किसी भी स्टेट में फॉर्म फिल करोगे तो आपको सिंपल जनरल कैटेगरी में काउंट किए हो जाओगे। ये आपका सहायक वन संरक्षण का भी पद निकला हुआ है, जिसमें आप देख सकते हो लगभग कितना पोस्ट निकला है, पोस्ट यहाँ पे लगभग 78 पोस्ट के आसपास निकला हुआ है। ऑब्वियसली सी बात है, सैलरी यहाँ पे आप देखोगे वेतनमान तो लगभग ग्रेड पे आपका बयालीस का है, लेवल सिक्स आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और स्थायी परमानेंट पद है सबसे इंपॉर्टेंट, आप देख सकते हो डिटेल में इन्होंने मेंशन कर दिया दोनों का 170 लगभग 170 पद। शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, दोनों का बिल्कुल सेम है। आप असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर का देख लो, then आप इन, इसका देख लो Forest Ranger का, दोनों का बिल्कुल सेम यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। बैचलर यहाँ पे मांगा हुआ है। बाकी ये सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जो कि आपको फुलफिल करना ही पड़ेगा, इसके बिना आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसको रीड कर लेना, दोनों का बिल्कुल सेम यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। बाकी इसको तो फुलफिल करना ही पड़ेगा आपको। एज लिमिट की बात करूं तो लगभग 21 इयर्स मिनिमम मैक्सिमम आप चेकआउट कर ही सकते हो। यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया अपर एज लिमिट दोनों का बिल्कुल यहाँ पे 21 21 है, ठीक है। तो आप देख सकते हो। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली, तो बिल्कुल आपको पता है basically Jharkhand public service commission है, तो ऑब्वियसली सी बात है कि यहाँ पे प्री मेंस आपकी ये सारी चीजें होने वाली है। तो प्रारंभिक परीक्षा यानी प्री, then आपकी मेंस, और इसके बाद आपका शैक्षणिक मतलब मेडिकल होने वाला है, फिर इसके बाद साक्षरता मतलब इंटरव्यू, then इसके बाद आपका मेडिकल होने वाला है, जो कि गवर्नमेंट आपका जो चिकित्सा होगा उसके द्वारा ऑथेंटिक आपको यहाँ पे लगने वाला है, तो इस पे बहुत ज्यादा ध्यान रखेंगे वो। और सेम आपका असिस्टेंट कंजर्वेटर का भी है, आप चेकआउट कर सकते हो दोनों का। प्रारंभिक परीक्षा ऑलरेडी आपको क्लियर करना पड़ेगा, इसके बिना आपको मेंस में एलिजिबल नहीं रहोगे। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका ये ऑब्जेक्टिव नेचर का पेपर होने वाला है, आप चेकआउट कर सकते हो। ये मेंशन कर दिया आपको यहाँ पे झारखंड इतिहास का थोड़ा बहुत नॉलेज होना जरूरी है, भूगोल, अर्थशास्त्र, संस्कृत। बाकी आप देखो number of question 20 20 mention कर दिया, लगभग 150 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज इसके बारे में पता होना चाहिए मेरे भाई। मेंस का आप बिल्कुल देख सकते हो, पर्टिकुलर आपका जो है यहाँ पे वैकल्पिक विषय भी इन्होंने मेंशन कर दिया है, लगभग 550 मार्क्स का होने वाला है और टाइमिंग इन्होंने बिल्कुल डे टू डे मेंशन करा, तो आप बिल्कुल इसको डिटेल में एक बार देख सकते हो। फॉरेस्ट कंजर्वेटर की भी हम बात करें तो उसका भी बिल्कुल थोड़ा बहुत चेंजेस है, यहाँ पे आप देखोगे इसमें झारखंड इतिहास को थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया लगभग 30 मार्क्स का। आप इसमें देखोगे तो उन्होंने लगभग कितने मार्क्स का, 30 मार्क्स का यहाँ पे भी है, तो सिमिलर ही है सारी चीजें, है ना। आप अगर इच्छुक हो तो आप फॉर्म भर सकते हो, डेट्स मेंशन कर दी उन्होंने ऑफिशियली, आप देखोगे यहाँ पे तो उन्होंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि आपके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं। हम डिटेल में आपको नीचे डिस्कस करेंगे डेट्स के बारे में, ठीक है। बाकी आप देखो यहाँ पे सिलेबस जो है मेंस का क्या क्या सिलेबस रहने वाला है, इन्होंने इसमें बोल दिया है कि भाषा को छोड़कर सभी विषयों में उत्तर हिंदी या अंग्रेजी में दिए जा सकेंगे। प्रत्येक अंक का आपको सामान दर्शाया गया है, ये आप देख लो कितना पोर्शन कहाँ पे आने वाला। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी ये क्वालिफाइंग नेचर के होंगे। अगर आप इनमें क्वालिफाई नहीं होते हो तो आप एलिजिबल नहीं रहोगे और मिनिमम आपको 30 मार्क्स लाने ही पड़ेंगे इन सब्जेक्ट्स में, तो आप चेकआउट करके देख लो भाई, मिनिमम 30 मार्क्स चाहिए चाहिए। और ये आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं, किसी जो भी आपसे फील करते हो आप ऑप्शनल चूज कर सकते हो, ठीक है। देन ये प्रारंभिक मुख्य परीक्षा का यहाँ पे इन्होंने एक कोटिवार न्यूनतम अर्हता पूछी है, तो ये आप देख सकते हो, ठीक है, रीड कर लेना इसको। शैक्षणिक परीक्षण ऑलरेडी आपको बहुत अच्छे से पता है, लाभ उन्हीं को मिलेगा जो झारखंड के ही स्थायी मूल निवासी होंगे। दोनों का आप देख लो, ठीक है, रीड कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ भाई इसका फॉर्म एक बार जरूर फिल करो, अगर आपकी तैयारी है, प्रिपरेशन है, थोड़ा सा या बोल सकते हैं कि स्टेट लेवल का है, थोड़ा सा टफ हो सकता है, ठीक है, क्योंकि आप normally in general basic exam की प्रिपरेशन करते हो, बट अगर आपने थोड़ा बहुत इनके बारे में नॉलेज है, तैयारी कर रखी है यूपीएससी वगैरह एमपीपीएससी की, तो आप बिल्कुल इसमें अप्लाई करना, ठीक है भाई। और नेक्स्ट अगर देखोगे तो ईडब्ल्यूएस का भी मेंशन कर दिया, खेल कोटा, ये सारी चीजें आपको ऑलरेडी एक बार रीड कर लेना इसको। हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, जैसे आपकी एग्जाम शुल्क क्या रहने वाला है, तो एग्जाम शुल्क आपका यहाँ पे रहेगा छह सौ रुपए लगने वाला है, ठीक है। जनरल का हो, ईडब्ल्यूएस का हो, किसी भी कैटेगरी का हो, आप देख सकते हो। छूट यहाँ पे ओनली झारखंड के जो अनुसूचित एससी एसटी कैटेगरी के उनको डेढ़ सौ रुपए यहाँ पे लगने वाला है, तो ये छूट है। बाकी आप देख लो, रीड कर लो, जो कि नॉन रिफंडेबल होने वाला है आपका, ठीक है। दोनों का सिमिलर है, असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर और इसका दोनों का सिमिलर रहने वाला है, मोस्टली चीजें सिमिलर है।
नेक्स्ट आप देखो, आपको फॉर्म भरना सिंपल आपको पता ही होगा, इतने सारे फॉर्म भर चुके होगे ऑलरेडी आप, तो आपको पता है कि mobile number, email ID, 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 user ID, password, ये सारी चीज आपकी लगने वाली है, ठीक है। तो ऑलरेडी आपको पता है पासपोर्ट साइज फोटो आपका लगने वाला है, ठीक है। तो इसको आप रीड कर लेना। बाकी देखो आवेदन जो आपके स्टार्ट हो रहा है वो 29 तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, मतलब अभी इसी महीने में आपका आज तारीख 27 है, 28 29, दो दिन बाद आपके यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो बिल्कुल यहाँ पे फॉर्म फिल करो, जो कि 10 तारीख तक, मतलब टाइम बहुत कम है, तो आप यहाँ पे 10/8/2024 तक शाम को 5 बजे तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर आपको लगता है इंटरेस्टेड हो तो आप बिल्कुल यहाँ पे फॉर्म फिल करो, आपकी तैयारी है, ठीक है, क्योंकि 600 रुपए लग रहे हैं और ऑब्वियसली आपका पेपर झारखंड में ही स्पेशली होने वाला है, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हो, अन्य किसी माध्यम से आज स्वीकार नहीं होगा, ऑनलाइन तरीके से आपका फॉर्म फिल किया जाएगा। तो ये आप चेकआउट कर सकते हो दोनों का, असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर और यहाँ पे फॉरेस्ट रेंजर, बहुत ही इंपॉर्टेंट पद है भाई, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट पद है। मैं बेसिकली Forest Ranger भी एक अच्छा खासा पद है, असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर भी, ठीक है। तो आप इसमें एलिजिबल हो। ये तो ऑलरेडी आपका एमपीपीएससी भी करवाता है, मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन दोनों ही पोस्ट निकालता है एमपीपीएससी के थ्रू, आपको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है। उसमें भी सेम निकलता है फॉरेस्ट रेंजर और असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर, दोनों की पोस्ट निकलती हैं। तो इस बेस्ट पोस्ट है भाई, आप बस थोड़ा सा कॉम्पिटिशन रहेगा, 78 पोस्ट है और वहां पे 170 अदर स्टेट वालों के लिए थोड़ा सा हो सकता है कॉम्पिटिशन हो, लेकिन आपकी प्रिपरेशन है तो आप आराम से इसको जो है क्रैक आउट कर सकते हो, ठीक है। बाकी देखो सब कुछ सिमिलर है, कुछ भी यहाँ पे डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है अपने को दोनों में, ठीक है। दोनों की आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी आप जाओगे जेपीएससी की साइट्स पर तो आप बिल्कुल इजीली नोटिस को डाउनलोड कर सकते हो, देख सकते हो रिक्रूटमेंट Forest Ranger और रिक्रूटमेंट असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर, दोनों की रिक्रूटमेंट नोटिस पड़े हैं साइट्स पर, चेकआउट कर लेना, ऑथेंटिक है मेरे भाई, ठीक है। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, जो भी डाउट्स हो आस्क कर सकते हो मेरे से ऑलवेज, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, INSTAGRAM TELEGRAM पर डाउट जो भी हो पूछ लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।